हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप सब लोग बढ़िया होंगे, मस्त होंगे और एकदम ठीक होंगे। आज का facial आप सभी की बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाने के लिए और आपकी स्किन को काफ़ी ज़्यादा चमकदार बनाने के लिए। आपको सिर्फ दो स्टेप्स फॉलो करने हैं। फर्स्ट स्टेप मैं कर चुकी हूँ, ये है मेरा सेकंड स्टेप जिसमें मैंने पैक लगाया, मसाज की और अब मैं पैक को हटा के आप सभी के साथ दिखा, आप सभी को दिखा रही हूँ, मतलब स्किन मेरी कितनी ज़्यादा ब्राइट हो चुकी है। तो ये वाला facial करने के लिए आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। उसके बाद आपको लेने हैं दो बाउल, एक में आपको डालना है शुगर पाउडर यानी कि पिसी हुई चीनी, साथ में आपको एक चम्मच भर के डालना है एलोवेरा जेल। दोनों को अच्छे से मिला लीजिए, मिला के आप इसे साइड में रख दीजिए। अगर आपकी स्किन को एलोवेरा सूट नहीं करता है तो इसकी जगह आप कुकुम्बर जेल ले सकते हो, पपाया जेल ले सकते हो या फिर गुलाब जल, और या फिर आप कोई भी अपनी जो मॉइस्चराइजर क्रीम आप लगाते हो ना वो आप ले सकते हो और मिला के अच्छे से साइड में रख दीजिए। सेकंड बाउल में आपको एक पैक तैयार करना है जो आपको अपने चेहरे पे लगाना भी है और मसाज भी करनी है। उसके लिए आपको करना क्या है, एक चम्मच आपको लेना है कॉफ़ी पाउडर, एक चम्मच आपको लेना है एलोवेरा जेल और आपको इसमें एक चीज़ डालनी है लिवेंडर एसेंशियल ऑयल। इसकी आपको चार से पाँच बूंदें इसके अंदर डाल देनी है। अगर आपके पास में ये वाला ऑयल नहीं है तो इसकी जगह आप आलमंड ऑयल ले सकते हो, ऑलिव ऑयल ले सकते हो, विटामिन ई ऑयल ले सकते हो या फिर वर्जिन कोकोनट ऑयल भी ले सकते हो। एक चम्मच भर के मैंने इसमें डाली है दूध की मलाई, जो हमारी स्किन को नेचुरल तरीके से चमकदार बनाने में हमारी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी। डालने के बाद इन सारी चीज़ों को आपको आपस में अच्छे से मिला देना है। मिला के इन दोनों ही जो हमारे स्टेप्स हैं ये कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है तो आपको इसमें दूध की मलाई डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब हमारा facial करने के लिए जो पैक है और स्क्रब है वो तैयार हो चुका है। चलिए मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए, सबसे पहले आप स्किन को देखिए, आपको अपने स्किन को साफ़ कर लेना है। मेकअप, धूल, मिट्टी, गंदगी कुछ भी नहीं होनी चाहिए। जो हमने पहले बाउल में बनाया था स्क्रब, जिसमें हमने डाली थी शुगर और साथ में एलोवेरा जेल, उन दोनों ही चीज़ों को एक बार और अपने हाथ से मिक्स करिए और अपने पूरे चेहरे पे इस तरीके से सबसे पहले मतलब अप्लाई कर लीजिए, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ। अप्लाई करने के बाद फिर आपको हल्के हल्के हाथों से अपने चेहरे पे करना है स्क्रब। बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं कि मैम स्क्रब मैं डेली करती हूँ और मेरी स्किन काफ़ी ज़्यादा ग्लोइंग रहती है। जैसे कि आप लोगों के कमेंट्स होते हैं जब मैं उनको रीड करती हूँ तो हर किसी को रिप्लाई तो मैं नहीं कर सकती क्योंकि मैं भी बहुत ज़्यादा बिजी रहती हूँ, मेरे पास भी इतना टाइम नहीं होता है। तो ऐसे में आपको मैं एक बात बताना चाहती हूँ, देखिए आप पहले तो वीडियो को पूरा देखा करें क्योंकि आपको तभी उसके बारे में पूरी जानकारी मिल पाएगी। आपको करना क्या है, स्क्रब करने के लिए आपको सिर्फ दो मिनट का टाइम ही देना है। आपको बहुत ज़्यादा रगड़ना नहीं है अपने चेहरे को। उसके साथ में आपको डेली स्क्रब करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। हफ्ते में एक से दो दिन स्क्रब काफ़ी होता है। अगर आप दो दिन करोगे तो भी ठीक है, एक दिन करोगे तब भी ठीक है, लेकिन मैं खुद दो मतलब हफ्ते में दो दिन स्क्रब करती हूँ।
स्क्रब को कभी भी रगड़ के नहीं करना चाहिए, मतलब बहुत ज़्यादा टाइट हाथों से स्क्रब नहीं करना चाहिए। इससे क्या होता है, जो हमारी स्किन होती है लूज भी होती है, डैमेज भी होती है। जब मैं अपने चेहरे पे स्क्रब करती हूँ, मैं खुद का अनुभव आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। एकदम स्लो मोशन में करती हूँ, हल्के हल्के हाथों से करती हूँ और सर्कुलर मोशन में मैं मसाज करती हूँ। स्क्रब करना क्यों ज़रूरी होता है? अक्सर आपने देखा होगा जब हमें कई दिन हो जाते हैं हम अपने चेहरे की मतलब केयर नहीं करते, उसके बाद हम अपने चेहरे को शीशे में देखते हैं तो हमें खुद को लगता है कि मेरी स्किन बहुत ज़्यादा डल लग रही है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि जो आपकी मृत स्किन है, जो आपकी मतलब डैमेज स्किन है, वो मतलब आपकी स्किन बाहर नहीं निकली है, तो उसे निकालने के लिए, चेहरे से उसे हटाने के लिए स्क्रब किया जाता है। जब आप हफ्ते में दो दिन स्क्रब करते हो तो इससे क्या होता है, जो आपकी मृत कोशिकाएँ होती हैं वो बाहर निकलती हैं और 50% आपका जो चेहरा है वो ग्लो करने लगता है। तो बॉडी के लिए जितना पानी पीना ज़रूरी होता है, पानी पीकर हम भूख अपनी शांत नहीं कर सकते, तो पानी पीकर सिर्फ हम, सिर्फ हम अपनी प्यास को शांत कर सकते हैं, भूख को नहीं। तो भूख को शांत करने के लिए क्या करना होता है, हमें खाना खाना होता है। उसी तरीके से जितना पैक लगाना ज़रूरी होता है उतना स्क्रब करना ज़रूरी होता है। टाइम पे सनस्क्रीन लगाना बहुत ज़रूरी होता है, टाइम पे क्रीम लगाना भी ज़रूरी होता है, हर चीज़ टाइम पे बहुत ही ज़रूरी होती है। तो यहाँ पे सर्कुलर मोशन में मैंने अपने पूरे चेहरे का किया है स्क्रब। स्क्रब करने के बाद आपको करना क्या है, सिंपल पानी से अपने पूरे चेहरे को धो लेना है, यानी कि साफ़ कर लेना है। साफ़ करने के बाद जो हमने पैक बना के रखा हुआ है उसे आपको अपने पूरे चेहरे पे अप्लाई करना है। तो आप देख सकते हो इस तरीके से स्क्रब अगर आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा वाइट हेड्स या फिर ब्लैक हेड्स की प्रॉब्लम है तो वो भी बहुत ही जल्दी से क्लीन हो जाएंगी, यानी कि हट जाएंगे। धीरे धीरे करके आप देखोगे काफ़ी हद तक कम हो जाएंगे। तो स्क्रब तो कंप्लीट हो चुका है, जो मेरी डेड स्किन है वो भी पूरी तरीके से निकल चुकी है। अब मैं आती हूँ चेहरे को सिंपल पानी से धोकर। तो यहाँ पर यहाँ पर मैंने नॉर्मल पानी से अपने पूरे चेहरे को कर लिया है साफ़। चेहरा साफ़ करने के बाद अब आपने जो पैक बना के रखा हुआ है इसे आपको लेके अपने पूरे चेहरे पे अच्छे से आपको अप्लाई करना है। पैक लगाने का भी एक तरीका होता है, हमेशा नीचे से ऊपर की साइड आपको पैक लगाना चाहिए। जब आप कोई भी क्रीम अपने चेहरे पे लगाते हो तो उसे किस तरीके से लगाना चाहिए, अभी मैंने कल एक शॉर्ट डाली थी उसमें मैंने आपको बताया था कि क्रीम लगाने का भी सही तरीका क्या होता है। अगर क्रीम को आप गलत तरीके से लगाते हो तब भी जो आपकी स्किन है लूज़ भी होगी और आपकी स्किन टाइम से पहले लटकने लगेगी, मतलब आपकी एज नहीं रहेगी लटकती हुई स्किन वाली, और टाइम से पहले ही आपकी स्किन बूढ़ी हो जाएगी। हर चीज़ की हर तरीके से केयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। कुछ भी आप करते हो पहले उसके बारे में पूरी जानकारी लें और उसके बाद उसे आप अपने चेहरे पे लगाएं या कोई भी काम करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि उसका रिजल्ट आपको अच्छा मिलेगा। पैक को लेके मैंने अपने पूरे चेहरे पे अच्छे से लगा लिया है। लगाने के बाद आप इसे अपनी गर्दन पे लगाइए, अपने हाथों पे लगाइए, नेक साइड पे लगाइए, नेक पे लगाइए, घुटनों पे लगाइए, एल्बो पे लगाइए, कहीं पर भी आप इसे लगाइए। इससे जो आपकी dark skin है बहुत ही जल्दी से साफ़ होती है। पैक लग चुका है, इसे मैं छोड़ देती हूँ पूरे 10 से 15 मिनट के लिए।
जब इसे पूरे 10 से 15 मिनट हो गए, उसके बाद आपको क्या करना है, या तो आप अपने हाथों में थोड़ा सा ऑयल ले लीजिए, जो भी आपने आपके स्किन को सूट करता है। ऑयल आप नहीं लेना चाहते, आप गुलाब जल ले सकते हो। दूध की मलाई आपने लिए तो दूध की मलाई आप ले लीजिए, दही ले लीजिए, दूध ले लीजिए, कुछ भी ले लीजिए। मतलब हाथों को गीला करके और सर्कुलर मोशन में आपको अपने पूरे चेहरे की करनी है मसाज। तो मसाज मैंने कर ली, चेहरे को मैंने सिंपल पानी से यहाँ पे धो लिया है। अब आपको करना क्या है, पानी से चेहरा धोने के बाद अब आपको अपने चेहरे को इसी तरीके से नहीं छोड़ना है। सबसे ज़रूरी है सनस्क्रीन। यहाँ पे फ़िलहाल मैंने ली है वाव की सनस्क्रीन, जो है एस पी एफ फिफ्टी। लेने के बाद इसे आपको डॉट डॉट करके अपने पूरे चेहरे पे लगाना है और जैसे कि हम थपकी देते हैं ना, इस टाइप में आपको इसे अपने स्किन के अंदर एब्जॉर्ब करना है। ये आपको तब तक करना है जब तक जो आपकी सनस्क्रीन है अच्छे से स्किन के अंदर तक नहीं चली जाती। इससे पहले मैं गुड वाइब्स की लगा रही थी, अभी वो ख़त्म हो गई तो फिर मैंने इसको ऑर्डर किया है। और ये क्रीम भी जो सनस्क्रीन है काफ़ी अच्छी है। जब आप इसे अपने चेहरे पे लगाओगे आपके चेहरे पे नेचुरल चमक लौट के आएगी। जब आप धूप में निकला करें उससे पहले पंद्रह से बीस मिनट पहले अपने चेहरे पे सनस्क्रीन ज़रूर लगाया करें। इससे जो आपकी स्किन है धूप से बिल्कुल भी डैमेज नहीं होगी। आने वाले टाइम में आपके चेहरे पे झाइयाँ नहीं आएंगी, आपके चेहरे के जो काले दाग धब्बे हैं काफ़ी हद तक कम होने लगेंगे और आपके चेहरे पे नेचुरल चमक लौट के आने लगेगी। जैसे ही मैंने facial किया, facial करने के बाद चेहरा धोने के बाद मैंने सिर्फ आप सभी के सामने सनस्क्रीन लगाई है। अब आप देख सकते हो, अगर मैं थोड़ा सा अपना हेयर स्टाइल बना लूँ और हल्की सी लिपस्टिक लगा लूँ, बिंदी लगा लूँ, सिंदूर लगा लूँ, काजल लगा लूँ, इसके अलावा मुझे कोई भी हैवी मेकअप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसी से जो स्किन है काफ़ी ज़्यादा ग्लोइंग नज़र आएगी। तो रिजल्ट आप सभी के सामने है। दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी बताना कमेंट्स करके और वीडियो को लाइक करके जाना। कल बहुत ही अच्छी वीडियो आने वाली है, आप लोग ज़रूर देखना। Bye bye.